नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का टू The Point channel में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में सीटेट एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को देखेंगे। 1 जनवरी 2022 को जो भी प्रश्न सीटेट एग्जाम में पूछे गए हैं उन सभी को इस वीडियो में देखेंगे। आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए। अगर आपका एग्जाम किसी नेक्स्ट डेट को है तो आप लोग जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए, क्योंकि इससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं। पहला प्रश्न है दोस्तों, निजी भाषा शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया? यह प्रश्न पूछा गया है। निजी भाषा मतलब प्राइवेट स्पीच, प्राइवेट स्पीच शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया है? तो इसका आंसर है दोस्तों वाइगोत्स्की ने किया है। ठीक है, यह प्रश्न पूछा गया है, वाइगोत्स्की से रिलेटेड था, तो ये प्रश्न आप लोग ध्यान में रखिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एनईपी 2020 के अनुसार 1 से 5 तक किस भाषा में शिक्षा देना अनिवार्य है? देखिए दोस्तों, एनईपी का मतलब न्यू एजुकेशन पॉलिसी होता है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अनुसार 1 से 5 तक किस भाषा में शिक्षा देना अनिवार्य है? तो इसका आंसर है मातृभाषा में। ठीक है, अगला प्रश्न पूछा गया था, परिवार एवं मित्र का उपविषय क्या है या उपथीम क्या है? तो परिवार एवं मित्र का उपविषय दोस्तों संबंध होता है, काम और खेल होता है, पौधे, जानवर, ये सभी दोस्तों उपविषय के अंतर्गत आते हैं परिवार एवं मित्र के। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। अगला प्रश्न दोस्तों पूछा गया था, बालक के समाजीकरण की प्रथम एजेंसी क्या है? तो ध्यान रखिएगा, बालक के समाजीकरण की प्रथम एजेंसी परिवार होता है। ठीक है, अगर पूछा जाए कि बालक के समाजीकरण की द्वितीयक एजेंसी क्या है, तो आपका जवाब होगा विद्यालय होता है या फिर मीडिया होता है। ठीक है, प्रथम एजेंसी परिवार और पास पड़ोस होता है। अगला प्रश्न पूछा गया था, कश्मीर के लोग क्या खाना पसंद करते हैं, इससे रिलेटेड प्रश्न आया था। तो इसका आंसर है दोस्तों सरसों के तेल में बनी मछली खाना पसंद करते हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया था। अगला प्रश्न दोस्तों माउंट एवरेस्ट से रिलेटेड पूछा गया था। तो माउंट एवरेस्ट के बारे में आप लोग ध्यान से देख लीजिए, यह दुनिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। इसकी ऊंचाई 8848 मीटर है। ठीक है, इसकी ऊंचाई के बारे में प्रश्न पूछा गया था, तो इसकी ऊंचाई है दोस्तों 8848 मीटर। अगला प्रश्न है दोस्तों, लिंग किस प्रकार की संरचना है, यह प्रश्न पूछा गया था। तो लिंग जो है दोस्तों ये सामाजिक संरचना है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, जैविक नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये जो है सामाजिक संरचना है। अगला प्रश्न दोस्तों डिसलेक्सिया से रिलेटेड पूछा गया था। तो डिसलेक्सिया क्या है, एक पठन विकार है। डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिस्कैलकुलिया, हर बार इनसे संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, तो आप लोग इसको जरूर पढ़ के जाइए। डिस्कैलकुलिया दोस्तों गणना विकार होता है, डिसग्राफिया लेखन विकार होता है, और यहाँ पे जो डिसलेक्सिया लिखा है यह एक पठन विकार है। इतिहास शब्द में उपसर्ग पूछा गया था, तो इतिहास में दोस्तों इति उपसर्ग लगा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, शूटिंग स्टार क्या है, यह प्रश्न पूछा गया था, तो ध्यान से आप इसको देख लीजिए। शूटिंग स्टार के बारे में दोस्तों, यह एक प्रकार के चमकीले पिंड जो कभी-कभी रात को आग की लकीर के समान आकाश में एक ओर से दूसरी ओर जाते हुए अथवा गिरते हुए दिखाई देते हैं। इनके गिरने को दोस्तों तारा टूटना या लूक टूटना कहा जाता है। ठीक है, तो शूटिंग स्टार के बारे में प्रश्न पूछा गया था।
अगला प्रश्न देखते हैं, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों के सीखने में किसकी प्रधानता होती है, यह प्रश्न पूछा गया है। तो आंसर है इसका समाज एवं संस्कृति की प्रधानता होती है। वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों के सीखने में समाज और संस्कृति की प्रधानता होती है। अगला प्रश्न पूछा गया था स्लॉथ के बारे में, कई बार इससे प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लीजिए। यह पेड़ पर उल्टा लटका रहता है, दिन के 17 घंटे सोता है, यह भालू जैसा दिखता है लेकिन भालू नहीं है। चलिए अगला प्रश्न दोस्तों, खेजड़ी वृक्ष के बारे में पूछा गया था। तो खेजड़ी वृक्ष के बारे में देखिए, खेजड़ी राजस्थान का राज्य वृक्ष है दोस्तों, ठीक है। इस वृक्ष की विशेषता यह है कि यह तेज गर्मियों के दिनों में भी हरा भरा रहता है। आगे लिखा है इसके बारे में, इस पेड़ के नीचे अनाज की पैदावार अधिक होती है। अकाल के समय रेगिस्तान के लोग रेगिस्तान के लोग इस पेड़ के तने को खाकर जिंदा रहे थे। तो इसके बारे में आप लोग ध्यान से देख लीजिए, इसके बारे में प्रश्न पूछा गया था। हाथियों से रिलेटेड भी प्रश्न पूछा गया था दोस्तों, तो हाथी के बारे में देख लीजिए। एक बड़ा हाथी 100 केजी से अधिक पत्ते व टहनियाँ खा सकते हैं और यह 2 से 4 घंटे ही सोते हैं। तो कई बार हाथियों के बारे में बताया जा चुका है और कई बार प्रश्न इसमें रिपीट हो चुका है। बंगाल की खाड़ी से सटे राज्यों से संबंधित प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, ये सभी दोस्तों बंगाल की खाड़ी से सटे हुए राज्य हैं। तमिलनाडु भी सटा हुआ राज्य है। तो पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये सभी दोस्तों बंगाल की खाड़ी से सटे राज्य हैं। अगला प्रश्न पूछा गया था, संविधान की 8वीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो इसका जवाब है 22 भाषाओं का उल्लेख किया गया है संविधान की 8वीं अनुसूची में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सभी प्रश्न आप लोग ध्यान से देखते चलिए। पियाजे से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया था, तो पियाजे के बारे में ध्यान रखिएगा, ये जो है सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत से संबंधित हैं। इन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत को चार भागों में बांटा है दोस्तों। पहला भाग इन्होंने बताया है संवेदी गामक अवस्था, जिसका समय जन्म से लेकर के 2 वर्ष है, ठीक है। दूसरा है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था 2 से 7 वर्ष। तीसरा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था 7 से 11 वर्ष। चौथा है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था 11 से 15 वर्ष। अगला प्रश्न दोस्तों राजस्थान के सामान्य घर से रिलेटेड पूछा गया था, तो मिट्टी के बने घर, छत पर कटीली झाड़ियां होती है, ये राजस्थान में सामान्य घर इस प्रकार के होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं? मिट्टी के बने घर, छत पर कटीली झाड़ियां होती हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है, नई शिक्षा नीति के अनुसार कक्षा 1 से 5 तक की शिक्षा को क्या कहा गया है? तो इसका जवाब है दोस्तों फाउंडेशन स्टेज कहा गया है। नई शिक्षा नीति के अनुसार कक्षा 1 से 5 तक की शिक्षा को फाउंडेशन स्टेज कहा गया है। तो इतने ही प्रश्न दोस्तों हमको मिले थे। ये सभी प्रश्न दोस्तों 1 जनवरी को पूछे गए थे सीटेट एग्जाम में। दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइए। अभी के लिए दोस्तों बस इतना ही। अब हम आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।